Good afternoon everyone, are we live now? क्या हम लोग अभी लाइव हैं? ओके then एक बार फटाफट से सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देंगे। We are going to start the session now. फटाफट से सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। Today is the day 9 of our top 600 current affairs from Jan to July month, जिसमें हम डेली यहाँ पर रैपिड फायर करते हैं of around 60 questions. Okay, so start करते हैं आज का session. Okay, so first of all मैं आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ that, uh, there are some courses जिनको आप SHEETAL कोड का यूज़ करके 45% या मैक्सिमम ऑफ जो भी उन कोर्सेज पर उस वक्त पे चल रहा होगा वो आप अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा 3 न्यू बैचेस यहाँ पर इंट्रोड्यूस हुए हैं। एक है IBPS PO prelims plus mains course, ये आपको मिल जाएगा। दूसरा आपको Dhurandhar 2.0 RRB and clerk mains quant batch of Lokesh sir, ये आप अवेल कर सकते हैं। ये 3 न्यू कोर्सेज हैं, इन सभी पर आपको SHEETAL कोड लगाना है S H double E T A L. And तीसरा वाला है personalise interview batch for Karnataka bank clerk, ये भी आप अवेल कर सकते हैं। And we are the only one who are allowing the students to give interview in 3 languages, one is Kannada, English and Hindi, यानी कि कन्नड़, इंग्लिश और हिंदी तीनों किसी भी, अ, माध्यम से आप यहाँ पर इंटरव्यू जो है वो दे सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा कंप्यूटर सर्टिफिकेशन कोर्स में आपको एनरोल करना है तो SHEETAL कोड का यूज़ कर सकते हैं। बैंकिंग सुपर एलीट प्लान लेना है या कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना है Oliveboard पर तो SHEETAL कोड का यूज़ करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इन सभी चीज़ों का। इसके अलावा Oliveboard यूट्यूब चैनल जो है इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड सेकेंड अगस्त का जो यहाँ टॉप 10 लीडर बोर्ड रहा है जिसमें जेबी, श्वेता, रोहित, सौरभ, अर्जुन, अमन, पायल, आशीष, राउडी, अक्षय, हर्षा एंड 10 सिम्बलिक्स जो हैं इन्होंने करेक्ट आंसर किया है। कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइस, डेली आप यहाँ पर लीडर बोर्ड पर बने हुए हैं। स्टार्ट करते हैं। पहला यहाँ पर कल क्लास नहीं हुआ, पैशनेट कल क्लास सेवन पी एम पे हुआ था। आप लोग थोड़ा सा ना टेलीग्राम चैनल भी देखा कीजिए मेरा, उसमें मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ सारी। Good afternoon Laxmidhar, Rohit, Bharti, Aman, passionate, Ram Babu, Vineet, Chinaram, okay good afternoon M dot. Okay, so यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the president of the Confederation of Indian Industry CII for the year 2022 to 23? Answer यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन है आपके पवन मुंजाल, आर दिनेश, संजीव बजाज या फिर टीवी नरेंद्रन। क्या हो जाएगा इधर correct answer? Good afternoon Arjun, बिल्कुल सही है। मनप्रीत, संपत, चिन्ना एकदम सही है। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? संजीव बजाज जो है इधर क्या अपॉइंट हुए हैं? He has been appointed as the president of CII। अगर आपसे कहूँ प्रेसिडेंट ऑफ डेलीगेट, डेलीगेट के डेजिग्नेट के जो प्रेसिडेंट है ये कौन चुने गए हैं? And who has been appointed as the vice president of CII, तो आंसर क्या होगा? कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट इनमें से कौन चुने गए हैं? तो आंसर क्या होगा? आर दिनेश जो है यहाँ पर चुने गए हैं as the vice president and Pawan Munjal has been chosen as the president, president designate कौन अपॉइंट हुए हैं यहाँ पर, याद रखना है आपको। Next is who has been appointed as new chairman and managing director of R E C limited, यानी कि रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन जो है उसके नए चेयरमैन एंड मैनेजिंग, अ, डायरेक्टर जो है वो कौन अपॉइंट हुए हैं? ऑप्शन है इधर राजेश उन्नी, पुनीत चावला, अल्केश कुमार शर्मा या फिर रविंदर सिंह ढिल्लो। अब आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा, who has been appointed as C M D of R E C limited, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? Some are going to say कि मैम वो होंगे हमारे, अ, रविंदर सिंह ढिल्लों, लेकिन लव-, रविंदर सिंह ढिल्लों के बाद में अभी थर्टीन्थ ऑफ मई 2022 को कौन अपॉइंट हुए हैं? विवेक कुमार देवांगन। ठीक है, ये क्यों मैंने ऑप्शन में नहीं डाला, because इससे मेरे को आइडिया लग गया कि कितने सारे लोग जो है वो क्या आंसर करेंगे। तो पहले कौन थे? रविंदर सिंह ढिल्लों अपॉइंट हुए थे, उसके बाद में विवेक कुमार देवांगन जो हैं ये अभी क्या हैं, ये बने हैं current chairman and managing director. कौन से मंथ में? मई 2022 में अपॉइंट हुए हैं। Next is here who among the following has been appointed as the managing director of Union Bank of India. Answer करिए यहाँ पर क्या होगा, कौन बने हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के मैनेजिंग डायरेक्टर? क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? राज किरण राय जी को रिप्लेस करके ए मनी मेकलाई जो है ये क्या बनी है, न्यू बनी है यहाँ पर managing MD of Union Bank of India. अगर आपसे पूछूँ यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर किधर है एंड ये फॉर्म कब हुआ था, on which date it was establish, तो आंसर इधर क्या होगा फटाफट से बताइए। यूबीआई जो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है ये आपका इसका फॉर्मेशन कब हुआ था, एस्टैब्लिश कब हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर होगा, तो फटाफट से सभी लोग इधर आंसर करेंगे। वेरी नाइस, ये सबसे पहली बार इस्टेब्लिश हुआ था इलेवेंथ ऑफ नवंबर इन 1919, जब लीग ऑफ नेशंस और आईएलओ का एस्टैब्लिशमेंट हुआ था, बिल्कुल उसी वक्त पर। हेडक्वार्टर्स कहाँ पर होंगे इसके? हेडक्वार्टर्स हैं मुंबई में। अगर आपको क्लास का पीडीएफ चाहिए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Sheetal शर्मा जीरो वन पर। Next question here is the government has appointed dash as the Punjab and Sind bank head. इनमें से किसको अपॉइंट किया गया है? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? Swaroop Kumar Saha has been appointed as a Punjab and Sind Bank MD. Next is here who was recently appointed as force commander of UN mission in South Sudan. South Sudan के फोर्स कमांडर यूएन मिशन के लिए कौन चुने गए हैं? ऑप्शन है आपके शैलेश तिनेकर, एस एस मिश्रा, हर्षा गुप्ता या फिर मोहन सुब्रमण्यम। क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? अब मैं ना किसी को भी नहीं बोलने वाली हूँ यहाँ पर कि शेयर करिए, because बोल बोल के मैं खुद परेशान हो चुकी हूँ and I am quite feeling low from since 2-3 days. मुझे काफ़ी ज़्यादा अजीब फील हो रहा है, लो फील हो रहा है, बहुत ज़्यादा खैर छोड़ो, क्या होगा इधर आंसर? बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर मोहन सुब्रमण्यम जो है लेफ्टिनेंट जनरल, उनको अपॉइंट किया गया है force commander for UN mission in South Sudan. Next is there who has been appointed as the chief executive officer and managing director of Aviva India. Aviva India के यहाँ पर सीईओ एंड एमडी कौन चुने गए हैं? तो आंसर क्या होगा इधर? ऑप्शन है आपके नवीन तहिलियानी, असित रथ, तरुण चुग या फिर कमलेश राव। बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? असित रथ जो है ये अवीवा इंडिया के CEO and managing director choose किए गए हैं, अपॉइंट किए गए हैं। अगर आपसे पूछूं एक रंजीत रथ नाम मुझे इससे याद आ रहा है, तो कोई बता सकता है ये रंजीत रथ जो है ये किसके चेयरमैन चुने गए? तो आंसर क्या होगा? ये किसके यहाँ पर चेयरपर्सन चुने गए हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर होगा ऑयल इंडिया लिमिटेड, जिसका शॉर्ट फॉर्म भी ऑयल ही होता है। ठीक है, शॉर्ट फॉर्म भी क्या है? ऑयल ही है, यानी कि ऑयल इंडिया लिमिटेड जो है इसके चेयरपर्सन चुने गए। Next is here, General M M Naravane has awarded President of Colours to four battalions to which of the following regiments of Indian Army? यहाँ पर जनरल एम एम नरावने जो थे उन्होंने presidents colours to four battalions कौन सी रेजिमेंट को दिया इंडियन आर्मी की? ऑप्शंस है यहाँ पर आपके Garhwal rifles, Jat regiment, Punjab regiment या फिर पैराशूट रेजिमेंट। वेरी नाइस, यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है। ओके, करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? Parachute regiment. अगर आपसे पूछूं who is the chief of army staff, army staff के चीफ कौन है, तो आंसर क्या होगा? And vice chief of army staff, दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है, वाइस चीफ कौन है एंड चीफ कौन है। बिल्कुल सही, यहाँ पर होंगे मनोज सी पांडे। ठीक है, ये क्या है? Chief of army staff. अभी इनको आ, कुछ टाइम पहले ही जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद जी ने इनको कौन सा मेडल दिया था, कौन सा मेडल इनको दिया गया था, कौन सा सेवल मेडल मिला था, याद रखना परम परम विशिष्ट सेवा मेडल इनको मिला था। और अगर आपसे पूछेगा who is the vice chief of army staff, बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी एस राजू। इनका अपॉइंटमेंट मई में हुआ, इनका अपॉइंटमेंट अप्रैल के अंदर होता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, परम विशिष्ट सेवा मेडल मिला था। Next is here, which of the following film has won the film of the year award at Dada Saheb Phalke international film festival awards 2022। यहाँ पर film of the year award Dada Saheb Phalke international film awards दिए गए 2022 के, इनमें से किसको मिला? ऑप्शन है आपके मिमी, 83, शेरशाह या फिर पुष्पा द राइस। ठीक है, क्या हो जाएगा आंसर इधर?
बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर। अब यहाँ पर ना कुछ लोगों का आंसर आ रहा है सी या डी। इसमें ना दो तरीके के अवार्ड दिए गए, एक तो बोला गया यहाँ पर film of the year award और एक क्या मिला, बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला। अच्छा, अब ये बताओ मुझे इनमें से that best film award went to which film at Dada Saheb Phalke international film festival awards. दो चीज़ें दी गई, एक तो बेस्ट फिल्म अवार्ड दिया गया और एक क्या था, film of the year award. ठीक है, film of the year award किसको मिला? ये मिला पुष्पा द राइज को। किसको मिला? पुष्पा द राइज को। Where as best film award जो मिला वो किसको मिला? खाली बेस्ट फिल्म होगा तो वो होगा शेरशाह। अगर पूछूं बेस्ट एक्टर अवार्ड किसको मिला तो वो मिला रणवीर सिंह को फॉर द मूवी 83, जिसमें कपिल देव का उन्होंने किरदार निभाया। और अगर आपसे पूछेगा बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसको मिला तो आंसर क्या हो जाएगा? कृति सेनन। अच्छा, कृति सेनन को अभी रिसेंटली आईफा अवार्ड भी मिला है for the movie called Mimi. ठीक है, आईफा में भी best actress award Kriti Sanon को ही मिला। लेकिन अगर आपसे पूछूं वो best actress award, actor award IIFA के अंदर किसको मिला है, आईफा अवार्ड अभी दिए गए रिसेंटली पिछले ही महीने, तो उसमें बेस्ट एक्टर अवार्ड किसको मिला? तो याद रखना विकी कौशल को for the movie Sardar Udham. ठीक है, याद रहेगा आपको। यहाँ पर आंसर करेक्ट क्या हो जाएगा, क्योंकि film of the year award बोला है तो पुष्पा द राइज को, बेस्ट फिल्म बोलता तो शेरशाह होता। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर who among the following has won the best actress at Dada Saheb Phalke international film festival award. चाहे दादा साहेब फाल्के हो या फिर आपका आईफा अवार्ड्स हो, यानी इंटरनेशनल इंडियन फिल्म अवार्ड्स जो है ये 2022 के दिए गए, आईफा और दादा साहेब फाल्के दोनों में ही किसको मिला? कृति सेनन को मिला for the movie called Mimi, जिसमें उन्होंने सरोगेट मदर का रोल निभाया था। Next is who among the following is won best actor award at Dada Saheb Phalke international film festival award. तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा Ranveer Singh for the movie 83। वहीं पर अगर आईफा का पूछेगा तो आईफा में कौन हो जाएगा? Vicky Kaushal for movie Sardar Udham. ठीक है, ये याद रखना है आपको दोनों चीज़ें, क्योंकि काफ़ी बार आपके इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। Next is which of the following Maharatna company has been awarded India's most trusted public sector company award. इनमें से कौन सी महारत्ना कंपनी को मिला है सबसे ज़्यादा ट्रस्टेड पब्लिक सेक्टर कंपनी का अवार्ड? तो आंसर क्या होगा? Bharat petroleum corporation limited, Hindustan petroleum corporation limited, coal India limited या फिर भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। सबसे ज़्यादा भरोसेमंद पब्लिक सेक्टर कंपनी का अवार्ड किसको मिला है? कोल इंडिया लिमिटेड को, जिसमें एक आयरन भी है कि सबसे ज़्यादा स्कैम भी इधर ही होते हैं, उसी को सबसे ज़्यादा भरोसेमंद पब्लिक सेक्टर कंपनी भी बोला जाता है। अगर आपसे पूछूं who has been appointed as the new chairperson या फिर who has been appointed as the new CMD of Hindustan petroleum corporation limited, पहले यहाँ पर मुकेश कुमार सुराना होते थे, अब उनकी जगह पर नए चेयरमैन एंड एमडी जो हैं ये कौन अपॉइंट हुए हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा? Pushp Kumar Joshi. Pushp Kumar Joshi in place of Mukesh Kumar Surana, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट इज यार who has which of the following has won the best film award. अब आगे ना best film award at Dada Saheb Phalke international film festival award. अब बेस्ट फिल्म बोला तो क्या हो जाएगा? शेरशाह हो जाएगा, है ना, और फिल्म ऑफ द ईयर होगा तो Pushpa the rise. Next is who has won the 2022 World Snooker Championship held at Crucible Theatre in Sheffield, England. 2022 का वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप जो कि क्रूसिबल थिएटर इंग्लैंड के अंदर होता है। तो आपको मेनली क्या याद रखना है कि वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप इस बार कहाँ पर हुआ? 2022 का इंग्लैंड में हुआ। किसने इसको जीता है? तो आंसर इधर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, यहाँ पर जितने भी लोग आंसर कर रहे हैं रोनी ओ सुलिवन एकदम करेक्ट आंसर है। किसने जीता इसको? रोनी ओ सुलिवन ने जीता। Next is here which university with 20 gold, 7 silver and 5 bronze medal has won the second edition of Khelo India University Games of 2021। यानी कि ये दूसरी बार हुआ आपका Khelo India University Games of 2021। इसके अंदर इसको होस्ट कौन सी यूनिवर्सिटी ने किया, कहाँ कौन सी यूनिवर्सिटी ने इसकी मेजबानी की? तो आंसर क्या हो जाएगा? Jain university, which is actually a deemed to be university, जिसको कुछ टाइम में यूनिवर्सिटी का पूरा एफिलिएशन मिलने वाला है। तो जैन यूनिवर्सिटी इसकी होस्ट भी रही और क्या रही, विनर भी रही। इसने कितने गोल्ड मेडल जीते? 20 गोल्ड मेडल के साथ में इसने इसको जीता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जैन यूनिवर्सिटी फर्स्ट नंबर पे रही। अगर आपसे पूछो सेकंड नंबर पे कौन सी यूनिवर्सिटी रही तो वो कौन सी होगी? लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, जो कि पंजाब की यूनिवर्सिटी है, वो सेकंड नंबर पे रही। एंड थर्ड नंबर पे रही पंजाब यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब, ठीक है। ये यहाँ पर तीनों का क्या रहा इस बार क्रम रहा। अगर आपसे मैं पूछूं that how many gold were won by Lovely Professional University जो है एलपीयू, उसने टोटल कितने गोल्ड मेडल्स जीते एंड पंजाब यूनिवर्सिटी ने टोटल कितने गोल्ड मेडल्स जीते, तो ये एक बार कमेंट सेक्शन में बताइए। गुड आफ्टरनून नैनी, काफ़ी लेट हो गए हैं। जितने भी स्टूडेंट्स क्लास को देखते हैं डेली, मेरे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, प्लीज़ क्लासेस को अटेंड करिए एंड एटलीस्ट 50 प्लस लाइव काउंट तो मेंटेन कराने का आप कोशिश कर ही सकते हैं, है ना। एंड अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अच्छा, जैन यूनिवर्सिटी जो है ये कहाँ की यूनिवर्सिटी? अगर पूछेगा कि ये होस्ट जैन यूनिवर्सिटी में हुआ लेकिन इसको होस्ट कौन से स्टेट ने किया, so remember Jain University is based in Bengaluru, Karnataka. समान राइटिंग हैदराबाद नहीं, हैदराबाद नहीं होगा, क्या हो जाएगा? कर्नाटक हो जाएगा, ठीक है, ये याद रखना। नेक्स्ट इज यार who has won the Formula One Grand Prix de Monaco 2022। इनमें से किसने जीता है Formula One Grand Prix de Monaco 2022?
ऑप्शन है आपके Sergio Perez, Carlos Sainz, Max Emilian Verstappen या फिर सी लेक्लेर्क। क्या हो जाएगा यहाँ पर? टॉप पे कौन रहे, किसने जीता? तो वो जीता सर्जियो पेरेस ने। ये मोनाको जीपी जो है, डी मोनाको जो है, ये ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता यहाँ पर? सर्जियो पेरेस ने जीता। किसके लिए ड्राइव करते हैं ये? रेड बुल के लिए ड्राइव करते हैं। फिर आपसे पूछेगा दूसरे नंबर पे कौन रहे, तो फर्स्ट नंबर पे सर्जियो पेरेस रहे और दूसरे नंबर पे कौन रहते हैं आपके? कार्लोस सेंस जो है ये दूसरे नंबर पे रहे। तीसरे नंबर पे रहे आपके मैक्स वर्स्टपेन, ठीक है, मैक्स एमिलियन वर्स्टपेन ये तीसरे नंबर पे रहे और चौथे नंबर पे रहे आपके चार्ल्स लेक्लेर्क, फोर्थ नंबर पे रहे। अगर आपसे पूछेगा ये जो कार्लोस सेंस है ये किसके लिए चलाते हैं, ये फरारी की सवारी करते हैं। मैक्स वर्स्टपेन जो कि नीदरलैंड से हैं ये किसकी सवारी करते हैं, तो याद रखना ये भी रेड बुल की सफा-, सवारी करते हैं। और चार्ल्स लेक्लेर्क जो यहाँ पर बच गए ये किसकी करते हैं, ये भी फरारी की सवारी करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपसे कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है, Sergio Perez belong to which country? Sergio Perez जो है ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो आंसर क्या होगा फटाफट से बताओ। कार्लोस सेंस कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? उसके अलावा अगर आपसे पूछेगा that मैक्स वर्स्टपेन कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो याद रखना ये सर्जियो पेरेस जो है ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, मैक्सिको से बिलोंग करते हैं। फिर अगर आपसे इधर पूछेगा जो, अ, आपके, अ, क्या बोलते हैं कार्लोस सेंस जो है ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो क्या हो जाएगा, ये किधर से हैं, स्पेन से हैं। और अगर आपसे पूछेगा मैक्स वर्स्टपेन ये नीदरलैंड से है। ओके, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन इधर क्या होगा। Next question is Jasprit Bum-, uh, Bumrah broke Brian Lara's world record for most runs in single over in test match. Bumrah score dash run against dash to break this 19 year old record of Brian Lara. अभी जसप्रीत बुमराह ने ब्रायन लारा का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड था वो सबसे ज़्यादा रन सिंगल ओवर में बनाने का टेस्ट मैच में वो इन्होंने क्या कर दिया है, तोड़ दिया है। तो यहाँ पर बुमराह जो है उन्होंने कितने रन स्कोर किए, वो भी कितने बॉल्स के अगेंस्ट, जो ये 19 साल पुराना यहाँ पर रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ा। क्या हो जाएगा आंसर इधर, 29 runs against James Anderson, 34 runs against James Anderson, 29 against Stuart Broad या फिर 34 अगेंस्ट स्टुअर्ट ब्रॉड। ये दोनों चीज़ें आपको यहाँ पर याद होनी चाहिए। जुलाई के अंदर इन्होंने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड जो था यहाँ पर तोड़ा था, ठीक है। क्या हो जाएगा आंसर इधर, बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर 34 रन्स जो हैं यहाँ पर इन्होंने स्मैश किया अगेंस्ट स्टुअर्ट ब्रॉड। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा 34 अगेंस्ट स्टुअर्ट ब्रॉड। नेक्स्ट है यहाँ पर which state chief minister has announce to building a stadium in Olympic gold medallist Neeraj Chopra's native village. अब ये तो आपको पता होगा कि नीरज चोपड़ा का जो गांव है, पैतृक गांव है, वो कहाँ पर है? वो हरियाणा के अंदर है। तो ऑब्वियस सी बात है हरियाणा के सीएम जो हैं उन्होंने बोला कि यहाँ पर क्या बनाया जाएगा, एक स्टेडियम बनाया जाएगा। किधर बनाया जाएगा? पानीपत में बनाया जाएगा, इनके गांव में, ठीक है। Next is here, who among the following has won bronze at Asian Badminton Championship in Manila? Manila, Philippines के अंदर who has won bronze at Asian Badminton Championship? Saina Nehwal, PV Sindhu, Sania Mirza या फिर सिक्की रेड्डी। अभी आपको पता है बैडमिंटन के अंदर सबसे ज़बरदस्त लेवल पर कौन चल रही है? पीवी सिंधु। कुछ ना कुछ वो मेडल यहाँ पर जीती रही हैं और इसी के साथ में ये बनी है सेकंड इंडियन जिन्होंने यहाँ पर सेकंड एशिया, अ, सॉरी, अ, ये बनी है यहाँ पर इन्होंने अपना सेकंड एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप जो है वो इधर जीता है, ठीक है। किससे हार गई है ये भी पूछेगा कि ब्रॉन्ज मेडल मिला लेकिन किससे हारी जो ब्रॉन्ज मेडल मिला और किसने जीता सिल्वर मेडल, तो आंसर क्या हो जाएगा? अकाने यामागुची। अकाने यामागुची जो है कहाँ की हैं? जापान की हैं, ठीक है। तो कई बार ऐसे भी पूछ सकता है आपसे कि पीवी सिंधु ने जो ब्रॉन्ज जीता तो उनको हराने वाली कौन सी कंट्री से बिलोंग करती हैं, तो आंसर हो जाएगा जापान। नेक्स्ट is here, answer करिए फटाफट से क्या होगा। Indian weight lifter dash has won the gold medal in 55 KG category at Singapore weight lifting international 2022। इनमें से किसने 55 केजी वेट कैटेगरी में सिंगापुर का जो वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल चैंपियनशिप हुआ 2022 का, उसमें से किसने जीता है? ऑप्शन है आपके पूनम यादव, गीता रानी, संजीता चानू और Mirabai Chanu. Very nice, correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा मीराबाई चानू। अगर मैं आपसे पूछूं that recently Mirabai Chanu has won which medal in Commonwealth Games 2022। अभी फिलहाल में आपके कॉमनवेल्थ गेम्स चल रहे हैं यहाँ पर, इन्होंने टोटल कितना वेट उठाया है मीराबाई चानू ने, तो याद रखना इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। इंडिया का पहला गोल्ड मेडल भी इन्होंने जीता कॉमनवेल्थ गेम में। सबसे पहला फर्स्ट मेडल कॉमनवेल्थ गेम का किसने जीता? ये चानू ने जीता, मीराबाई चानू ने। किसमें? अ, वेट लिफ्टिंग इवेंट में। कौन से? 49 केजी का जो कैटेगरी का वेट लिफ्टिंग इवेंट था उसमें इन्होंने अ टोटल ऑफ 201 केजी वेट जो है यहाँ पर उठाया इन्होंने, जिसके बाद में इनको यहाँ पर क्या मिला है, जिनको, जिसके बाद इनको मिला है गोल्ड मेडल। वेयर एज यहाँ पर एक और जो वेट लिफ्टर हैं, नाम क्या है उनका? नाम है संकेत सरगर। संकेत सरगर जो है इनको क्या मिला है? इन्होंने 55 केजी कैटेगरी के अंदर इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है, अभी सिल्वर मेडल जीता है इन कॉमनवेल्थ गेम्स। ये मैं कॉमनवेल्थ गेम्स की बता रही हूँ, सी डब्ल्यू जी की बता रही हूँ, अभी फ़िलहाल में चल रहे हैं, आपको पता होगा। अच्छा, अभी तक टोटल इंडिया जो है, how many medals have won by India in Commonwealth Games so far. अभी जो क्या कॉमनवेल्थ गेम्स जो चल रहा है उसके अंदर इंडिया ने अभी कितने टोटल मेडल्स यहाँ पर जीत लिए हैं, तो याद रखना है इंडिया ने अभी थर्टीन मेडल्स जीत लिए हैं टोटल, जिसमें से गोल्ड कितने हैं, पाँच गोल्ड जीते हैं, पाँच सिल्वर जीते हैं और तीन ब्रॉन्ज जीते हैं, ठीक है, ये आप याद रखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ये तो हम बाद में भी कर लेंगे। और आज सात बजे आप लोगों के लिए जुलाई Current Affairs के टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस मैं लेके आ रही हूँ, तो वो आप सभी लोगों को ज्वाइन करना है आज रात में सात बजे या आज शाम को सात बजे, ठीक है, रात शाम तुम्हारे लिए जो भी है, शाम को इवनिंग में सेवन पी एम में you have to join the class of top hundred July current affairs. तो आपका बहुत अच्छा रिवीजन हो जाएगा एक ही क्लास में जुलाई के जितने भी Current Affairs हैं, जिसने भी डेली Current Affairs पढ़े उसका रिवीजन हो जाएगा, और जिसने जुलाई के Current Affairs पढ़े ही नहीं है उसको यहाँ पर अच्छे से याद हो जाएंगे। Next is here, which player has won the Formula One twenty twenty two Saudi Arabian Grand Prix. Saudi Arabian Grand Prix 2022 का जो फार्मूला वन रेसिंग होता है ये इनमें से किसने जीता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, Max Verstappen, Lewis Hamilton, Charles Leclerc या फिर Carlos Sainz junior. Correct answer हो जाएगा मैक्स वर्स्टापेन जो है इन्होंने इसको सऊदी अरेबियन ग्रैंड प्रिक्स जो हुआ इसको यहाँ पर जीता। सेकंड यहाँ पर कौन आया, तो आंसर क्या हो जाएगा, चार्ल्स लेक्रेक। ये क्या आए, सेकंड आए। किसके लिए अभी थोड़ी देर पहले करा कि ये किसकी सवारी करते हैं, लेक्रेक करते हैं फरारी की सवारी। और कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, मोनाको से बिलोंग करते हैं। कौन सी कंट्री से, मोनाको से। उसके अलावा आपको क्या याद रखना है, मैक्स वर्स्टापेन किससे, रेड बुल से फर्स्ट आए, रेड बुल के लिए सवारी करते हैं और कहाँ से हैं, नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं, ये भी हो गया। फिर यहाँ पर थर्ड नंबर पे कौन रहे, वो रहे Carlos Sainz junior. Carlos Sainz junior जो है ये भी फरारी की सवारी करते हैं, ठीक है। और इसी के साथ में कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, सेंज आपके स्पेन से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है, how many medals have won by Indian wrestlers at thirty fifth edition of Asian Wrestling Championship twenty twenty two held in Ulaanbaatar Mongolia. Mongolia का जो कैपिटल है उलन बतार, उसके अंदर यहाँ पर क्या होता है, थर्टी फिफ्थ एडिशन हुआ एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप का, जिसमें इंडिया की तरफ से बहुत सारे रेसलर्स गए। उनमें से टोटल कितने मेडल्स जीते, थर्टी फाइव के अराउंड रेसलर्स थे फ्रॉम इंडिया, एंड इसमें कितने टोटल मेडल्स जीते, सेवनटीन टोटल मेडल्स यहाँ पर जीते। अगर आपसे पूछेगा गोल्ड कितने थे, सिल्वर कितने थे एंड ब्रॉन्ज कितने थे, तो आंसर क्या होगा इधर, how many uh, medals have been won by Indian wrestlers at 35th edition of Asian Wrestling Championship? How many gold, silver and bronze?
बिल्कुल सही, खुब्सगुल लेक। आपको पता है खुब्सगुल लेक जो है ये कहाँ की लेक है? मंगोलिया की लेक है। अभी इसको कहाँ पर इंक्लूड किया गया है? इसको इंक्लूड किया गया है यूनेस्को के जितना भी बायोस्फीयर, वर्ल्ड बायोस्फीयर नेटवर्क जो है उसके अंदर इसको इंक्लूड किया गया है। अगर आपसे पूछूं मैं यहाँ पर खुब्सगुल लेक जो है वो मंगोलिया की कौन से नंबर की फ्रेश वाटर लेक है in terms of volume of water, तो सबसे बड़ी लार्जेस्ट लेक है in terms of fresh water जो मंगोलिया के अंदर होता है। इनफैक्ट मंगोलिया के अंदर 70% फ्रेश वाटर जो आता है वो इसी लेक पे से पाया जाता है। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा आंसर? इंडिया ने गोल्ड मेडल कितना जीता? एक गोल्ड मेडल, 5 सिल्वर और 11 ब्रॉन्ज के साथ में टोटल टैली कितना रहा? 17 मेडल्स का रहा रेसलिंग चैंपियनशिप के अंदर। Next is here, as per the Tom Tom index ranking 2021, Mumbai has ranked at which position? Tom Tom traffic index निकाला गया जिसमें मुंबई की रैंक क्या आई, ये फरवरी का क्वेश्चन है। और अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा कंजेस्टेड यानी कि सबसे ज़्यादा ट्रैफिक कहाँ देखा गया, तो वो कौन सी सिटी होगी पूरे वर्ल्ड के अंदर, तो आपको यहाँ पर याद रखना है मुंबई जो रहा ये कौन से नंबर पे रहा? फिफ्थ पे रहा। फिर इंडिया की तरफ से बेंगलुरु जो है वो टॉप 10 के अंदर आता है जहाँ पर सबसे ज़्यादा ट्रैफिक देखा गया टेंथ नंबर पर। लेकिन फर्स्ट नंबर पे कौन सा रहा? इस्तानबुल, टर्की। टर्की का जो, तुर्की का जो इस्तानबुल है ये किस नंबर पे रहा? फर्स्ट नंबर पे रहा, यानी कि this was the most congested city in the world. सबसे ज़्यादा कंजस्टेड, सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाली ये सिटी रही वर्ल्ड के अंदर। जबकि सेकंड नंबर पे कौन सा रहा? Moscow of Russia. Moscow शहर जो है रशिया का कैपिटल जो है वो यहाँ पर सेकंड नंबर पे रही। ठीक है, ये आपको याद रखना है। जबकि मुंबई, बेंगलुरु और दिल्ली जो है ये क्या रहे टॉप 3 के अंदर, इंडिया की तरफ से ये टॉप 3 के अंदर यहाँ पर रहते हैं। अगर आपसे पूछेगा, अ, कि दिल्ली कौन से नंबर पे रहा, दिल्ली की इल-, अ, इलेवेंथ रैंक रही यहाँ पर, बेंगलुरु की टेंथ रैंक रही, दिल्ली की इलेवेंथ रही और पुणे भी इसके अंदर फीचर होता है एट ट्वेंटी फर्स्ट। टोटल 404 सिटीज़ का डेटा लिया गया फ्रॉम 58 कंट्रीज़, जहां पर जिनके भी उधर सबसे ज़्यादा ट्रैफिक है उसको नंबर 1 पे रखा गया। तो इंडिया की तरफ से नंबर फिफ्थ पे मुंबई, टेंथ पे बेंगलुरु, इलेवेंथ पे दिल्ली, ट्वेंटी फर्स्ट पे पुणे रहा। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर आपका what was the rank of Reserve Bank of India in terms of buying gold among the world central banks in 2021। यानी कि यहाँ पर गोल्ड के मामले में सेंट्रल बैंक का जो निकल के आया इंडिया के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की क्या रही, सेकंड रैंक रही। फर्स्ट किसकी रही, ये था सेंट्रल बैंक ऑफ थाईलैंड की। यानी कि यहाँ पर सेंट्रल बैंक ऑफ थाईलैंड जो है उसने सबसे ज़्यादा क्या किया है, परचेज किया है, यहाँ पर गोल्ड परचेज किया है। अब बात इधर आती है how many tons of gold was purchased by Central Bank of Thailand.
एंड रिजर्व, रिजर्व जो sorry, reserve bank of India है, इसने कितना यहाँ पर किया जिसके बाद में इसकी जो रैंक रही वो सेकंड रही। तो याद रखना यहाँ पर 90 मैट्रिक टन्स जो है वो किसने परचेज किया, बैंक ऑफ थाईलैंड ने। और आरबीआई ने कितना किया जो ये सेकंड नंबर पे रहा, तो आरबीआई ने 77.5 मैट्रिक टन ऑफ गोल्ड जो है यहाँ पर क्या किया, हमने खरीदा, जिसके बाद में हम यहाँ पर सेकेंड नंबर पर रहे। अगर आपसे पूछेगा कि इंडिया का जो गोल्ड रिजर्व्स है टोटल जितने भी हमारे पास में स्वर्ण भंडार हैं वो वर्ल्ड में कौन से नंबर पे आते हैं, so India has the ninth largest gold reserves in the world, ठीक है। और ये किसने निकाला था, ये वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल जो है उसने ये रिपोर्ट निकाली थी जिसमें ये बताया गया। Next is here in accordance with the Bloomberg's billionaires index, who among the following has become Asia's richest person as on eighth of February 2022। यहाँ पर ब्लूमबर्ग्स बिलियनियर इंडेक्स जो निकाला गया उसके अकॉर्डिंग एशिया के रिचेस्ट पर्सन यहाँ पर कौन रहे एट्थ ऑफ फरवरी 2022 के अकॉर्डिंग, तो आंसर इधर क्या हो जाएगा, शिव नादर, गौतम अडानी, रतन टाटा या फिर मुकेश अंबानी। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, मुकेश अंबानी जो हैं ये क्या रहे, एशिया के रिचेस्ट पर्सन रहे। अगर आपसे पूछा जाएगा गौतम अडानी के बारे में तो गौतम अडानी जो है अभी फोर्ब्स का लिस्ट निकला था, फोर्ब्स की लिस्ट में भी मुकेश अंबानी ऊपर थे और उसके जस्ट एक नीचे कौन थे, गौतम अडानी थे, ठीक है, ये याद रखना है। ब्लूमबर्ग्स बिलियनियर्स इंडेक्स का एक और दूसरा इंडेक्स आया, ये तो फरवरी का था। अगर बात करें अभी जून जुलाई के अंदर जो Bloomberg billionaires index was released for the year 2022, इसमें फर्स्ट पोजीशन पे कौन रहे, तो आंसर क्या होगा, अभी जून में भी निकाला है एक और ब्लूमबर्ग्स इंडेक्स जो है ये जून मंथ के अंदर भी आया है यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा आंसर, आंसर हो जाएगा फर्स्ट पे यहाँ पर भी कौन रहे, इलॉन मस्क रहे। और इंडिया की तरफ से किसने टॉप किया इधर, क्या वो गौतम अडानी थे या फिर वो, अ, मुकेश अंबानी थे, क्या हो जाएगा आंसर, मुकेश अंबानी थे। Next is here, what is the rank of India in the liberal democratic index release by V-Dem institute at Sweden's university. V-Dem institute जो कि स्वीडन यूनिवर्सिटी में पड़ता है, इन्होंने एक रिपोर्ट निकाला लिबरल डेमोक्रेटिक इंडेक्स के नाम से। इसमें इंडिया की जो रैंक थी वो कितनी रही, तो आंसर क्या हो जाएगा, इंडिया की इसमें रैंक रही नाइन्टी थर्ड। अगर आपसे पूछेगा कि इसको टॉप किसने किया और दूसरा इसका टाइटल क्या दिया था, इसका टाइटल दिया था डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022। ये क्या था, टाइटल था। इसके आगे भी टाइटल है, आगे कुछ इस टाइप से है, ऑटो Autocratisation, changing nature, autocratization. Autocratization होता है ना जहाँ पर अथॉरिटेरियन या फिर ऑटोक्रेसी चलाई जाती है, जहाँ पर एक बंदा जो है वो काफ़ी ज़्यादा मोनोपोली रखता है। तो चेंजिंग नेचर यहाँ पर ये इसका पूरा क्या था, थीम था, जिसमें आपका लिबरल डेमोक्रेटिक इंडेक्स जो है वो निकाला गया। इसमें top five liberal democratic countries जो रही वो कौन सी रही, फर्स्ट पे रही स्वीडन, इसको टॉप किया। दूसरे पे रही आपकी डेनमार्क, यानी कि जहाँ पर बहुत अच्छा डेमोक्रेटिक यानी कि बहुत लिबर्टी उधर है, डेमोक्रेसी काफ़ी लिबरल है उधर। हमारे इधर भी डेमोक्रेसी है लेकिन उतनी लिबरल नहीं है, वो आप रैंक से पता लगा सकते हो। उसके अलावा थर्ड नंबर पे रहा इधर नॉर्वे, फोर्थ पे कोस्टारिका एंड फिफ्थ पे New Zealand. Next is what is the rank of India in the sustainable development report of 2021 list. यहाँ पर 2021 की जो sustainable development report of 2021, what was the rank of India in it? 117, 120, 115 और 126। अभी एक और ना आपकी रिपोर्ट आई थी, इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स और रिपोर्ट आया, जिसमें इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस के अंदर इंडिया को जो रैंक मिला, आउट ऑफ टोटल कितनी कंट्रीज थी, 180 कंट्रीज थी, इंडिया को क्या रैंक मिला था उसके अंदर, तो सरप्राइजिंगली उसमें इंडिया को वन एटीएथ यानी कि लास्ट रैंक मिला था। उन्होंने बोला 180 कंट्रीज़ में सबसे बकवास एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडिया का है, जो कि बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रहा बिकॉज इंडिया के अंदर ऑलरेडी काफ़ी सारी इन्वायरमेंटल पॉलिसीज़ चल रही है। उन्होंने बोला कि बकवास पॉलिसीज़ हैं, कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है, कुछ भी नहीं, जबकि रियलिटी इज़ डिफरेंट। ऐसा नहीं है कि हम मानते हैं कि यहाँ पर पॉल्यूशन काफ़ी है, क्लाइमेट चेंज काफ़ी हो रहा है और बहुत सारी इन्वायरमेंट को लेके यहाँ पर काफ़ी सारे पॉसिबल थ्रेट्स है, but we can't be at eighty one eightieth position, हम लास्ट में नहीं हो सकते। That was the controversial one. कब निकाला था इन्होंने? 5 जून को निकाला था और तब से ये कंट्रोवर्सी में रहा क्योंकि इस चीज़ के ऊपर काफ़ी डाउट किया गया और उस रिपोर्ट की क्रेडिबिलिटी पे भी डाउट किया गया। सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है ये किस के ऊपर निकाली जाती है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के ऊपर, कि बहुत सारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स दिए हुए हैं and initially how many sustainable development goals are there? 17 sustainable development goals are there. Sustainable development क्या होती है? एक ऐसा विकास जिसमें हमारे आज की वर्तमान की जो जनरेशन है, प्रेजेंट जनरेशन की नीड्स को हम यहाँ पर फुलफिल कर सके विदाउट डेटोरिएटिंग और compromising on the needs of the future generation. बिना फ्यूचर जनरेशन आने वाली पीढ़ियों को उनकी जो क्षमताएं हैं उनको मिटाए, हम बिना उनकी ज़रूरतों को मिटाए या उनकी ज़रूरतें को इस हिसाब से उनके जो रिसोर्सेज है कम किए बिना अपनी ज़रूरतें कैसे पूरी करें, उसको कहते हैं sustainable development goals. That means जहाँ पर हम रिसोर्सेज, इन्वायरमेंट सबको अपनी डेवलपमेंट के साथ लेके चले। तो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स यहाँ पर निकाल के चले, जिसमें टोटल यहाँ पर कितनी कंट्रीज़ का इंडेक्स निकाला गया, how many total countries were there.
इंडिया का यहाँ पर स्कोर आता है 60.07 आउट ऑफ 100 के स्कोर में, ठीक है। 100 में से कितना पॉइंट्स मिलते हैं, 60.07 मिलते हैं। अगर पूछेगा लास्ट ईयर इंडिया की क्या रैंक रही थी इसके अंदर, तो लास्ट ईयर इंडिया की जो रैंक थी वो 117 थी, यानी कि इस बार हमारी रैंक जो है ये थोड़ी इधर पीछे रह गई। इसमें टोटल 17 सस्टेनेबल गोल्स दिए गए, किस कंट्री ने किस हिसाब से उनको पूरा किया है तो उस हिसाब से दिया गया। अगर आपसे पूछेगा कि इसको टॉप किसने किया तो आंसर क्या हो जाएगा, इसको टॉप करने वाली कंट्री थी फिनलैंड। टॉप थ्री पूछेगा तो फर्स्ट पे फिनलैंड, सेकंड पर स्वीडन और थर्ड पे कौन सी रही, थर्ड पे रही डेनमार्क। ये आपको याद रखना है। उसके अलावा अगर आपसे पूछेगा ये सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं ये सबसे पहली बार यूएन जनरल असेंबली ने इनको कब अडॉप्ट किया था, these sustainable development goals were adopted in in which UN general assembly, तो आंसर क्या हो जाएगा कि ये सितंबर 2015 में ये अडॉप्ट किए गए थे as part of 2030 agenda for sustainable development. यहाँ पर 2030 का कि 2030 तक हमको सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना है, एक एजेंडा बनाया गया था जिसके तहत यहाँ पर क्या किया गया था, दो हज़ार पंद्रह में सितंबर को यूएनजीए ने सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अडॉप्ट किया था। पहले पांच कर लें एक बार फटाफट से, पहले पांच सस्टेनेबल गोल्स कर लेते हैं, चलो बाकी तो बाद में भी करा दूंगी मैं आपको, एक एसडीजीज के लिए पूरी क्लास भी लेके आऊंगी। पहले पांच कौन से होंगे, सबसे पहले बोला पहली चीज़ गरीबी नहीं होनी चाहिए, हर चीज़ का जन्म होता है गरीबी से, पैसा नहीं है तो खाने के लिए कुछ नहीं है, हेल्थ पर खर्चा नहीं कर सकते तो गरीबी नहीं होना चाहिए। पहला गोल कौन सा, no poverty, there should be no poverty. दूसरा गोल रखा गया जीरो हंगर, अगर पावर्टी नहीं होगी तो सबसे पहला क्या करोगे, तुम्हें जिंदा रहना है, जिंदा रहने के लिए खाना चाहिए, तो जब गरीबी नहीं होगी तो खाना खरीदने के लिए पैसा होगा तो क्या हो जाएगा, जब गरीबी नहीं होगी तो हंगर भी नहीं होगा, लोग भूखे भी नहीं रहेंगे, उनके पास पैसा होगा तो वो खा भी सकते हैं। तीसरा नंबर, जब खा लेंगे तो पेट तो भर रहा है, लेकिन जब कोई बीमारी होती है, बीमार हो जाते हैं तो अपने आप को गुड हेल्थ और वेलबींग दे पाएंगे। तो थर्ड वाला रहा क्या यहाँ पर, गुड हेल्थ एंड वेलबींग, ठीक है, क्योंकि अब पेट तो भरा हुआ है लेकिन शरीर के रोग और दूर करने हैं। फिर उसके बाद में जब अच्छी हेल्थ है तो स्कूल भी टाइम से जा पाएंगे बच्चे उनके, तो यहाँ पर क्या होगा, क्वालिटी एजुकेशन। जब पेट भरा हुआ है, हेल्थ भी अच्छी है, तो अब अपने आप को क्वालिटी एजुकेशन देंगे, शिक्षित करेंगे। और जब शिक्षित होंगे तो ये भी पता चलेगा कि जेंडर इक्वल होते हैं और यहाँ पर जेंडर इक्वालिटी जो है वो भी आएगी। यानी कि जब एजुकेशन होगी तभी तो पता चलता है कि लड़का लड़की बराबर हैं, है ना। स्कूल में जाते हैं तो बताते हैं ना लड़का लड़की बराबर है, तो उनके अंदर से ये अनपढ़ लोगों के अंदर जो होता है कि लड़की हुई तो अच्छा है, लड़का हुआ तो बुरा है, तो वो चीज़, वो डिफरेंस भी है, वो हट जाएगा। तो ऐसे आप इन पांच सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को याद रख सकते हो। ऐसे ये सत्रह हैं, ठीक है, ये आपको याद रखने हैं। Next is which of the following country has top the sustainable development index of 2021, किसने इसको टॉप किया है? तो अभी तीनों के बारे में हमने बात किया था।
सबसे ऊपर कौन था? फिनलैंड, जहां पर सब कुछ क्या है, फाइन है। फर्स्ट नंबर पर फिनलैंड, सेकंड नंबर पर स्वीडन, थर्ड नंबर पे कौन सा था? डेनमार्क, थर्ड नंबर पे था डेनमार्क, फोर्थ नंबर पे था जर्मनी, फिफ्थ नंबर पे था बेल्जियम। ये आपको याद रखना है। Next is here, who among the following has been ranked as the most valued celebrity in the seventh Duff and Phelps 2021 celebrity brand valuation report, जिसको टाइटल दिया गया डिजिटल एक्सेलरेशन 2.0 का। ये डफ एंड फेलिप्स जो है इसका अब नाम बदल के क्या रख दिया गया है? रोल रख दिया गया है, ठीक है। तो इसका नाम बदल कर रख दिया है रोल, ठीक है। अब इन्होंने जो निकाला उसके अंदर सबसे वैल्यूड सेलिब्रिटी कौन सा रहा? विराट कोहली। ये रहे ओवरऑल नंबर वन पर। अगर आपसे पूछेगा फीमेल्स के अंदर नंबर वन कौन थी, वो थी आलिया भट्ट, लेकिन ओवरऑल कौन सी रैंक पर? फोर्थ पर। फर्स्ट पे विराट कोहली, सेकंड पर रणवीर सिंह, थर्ड पर कौन रहे? रोहित शर्मा टॉप टेन के अंदर नहीं थे, सो थर्ड नंबर पे यहाँ पर कौन रहे? थर्ड नंबर पे रहे अक्षय कुमार, ठीक है। फोर्थ पे रही आलिया भट्ट, आलिया भट्ट के बाद में कौन रहे? Mahendra Singh Dhoni, then Amitabh Bachchan, then Deepika Padukone, then Salman Khan, then Ayushmann Khurrana and tenth number पे रहे Hrithik Roshan. Next is here, what is the rank of India in Wealth Report 2022 by Knight Frank, which ranks countries in terms of most number of billionaires population. यानी कि ये कह रहा है कि इधर एक Wealth Report of 2022 was released by Knight Frank, uh, in terms of most number of billionaires population. यानी कि सबसे ज़्यादा अरबपति की आबादी आपको कहाँ देखने को मिलेगी, उसके अंदर इंडिया की जो रैंक रही वो कहाँ पर रही। अब ये बात आ गई, नाइट फ्रैंक ने ये क्या निकाली थी, यहाँ पर लिस्ट निकाली थी, नाम क्या दिया था उसको, नाम दिया था वेल्थ रिपोर्ट 2022। इसमें इन्होंने बोला कि सबसे ज़्यादा अरबपति लोग कहाँ पर मिलते हैं, तो उसमें इंडिया कौन से नंबर पर रहा, थर्ड नंबर पर रहा। फर्स्ट नंबर पे कौन रहा, यूएस। सेकंड नंबर पे कौन रहा, चाइना। अगर आपसे पूछेगा कि यूएस जो है इसके टोटल कितने बताए, तो 748 सच अरबपति, यानी कि 748 यहाँ पर आ, क्या रहे आपके बिलियनियर्स, अरबपति का पॉपुलेशन रहा। Whereas number of billionaires in China were 554। India के अंदर काफ़ी ज़्यादा मार्जिन के बाद में कितने रहे, 145 सच पीपल। फोर्थ नंबर पे रहा जर्मनी एंड फिफ्थ नंबर पे रहा इधर 136 के साथ में फोर्थ पे जर्मनी था एंड फिफ्थ पे रहा रशिया विद 121 सच पीपल, ठीक है। एक इसके बाद में ना आप यहाँ पर एक ये वर्ड भी देखेंगे, ultra high net worth individuals, U H N W I S, यानी कि ultra high net worth individuals जिनकी बहुत ज़्यादा हाई नेटवर्थ है। ऐसे यहाँ पर इंडिया के अंदर अल्ट्रा हाई नेटवर्थ के जो लोग हैं उसमें कितना परसेंटेज का हमने इंक्रीज देखा पिछले साल के मुकाबले, so there was 11% increase in 2021 in India, और जिसमें बढ़ के ये कितने हो गए 145 हमने यहाँ पर क्या देखे, बिलियनियर्स का इधर पॉपुलेशन इधर देखा, ठीक है। ये आपको याद रखना है। अगर आपसे कहेगा यहाँ पर कि सबसे ज़्यादा अल्ट्रा हाई नेटवर्थ के इंडिविजुअल्स जो हैं वो कौन सी सिटी में सबसे सिटी वाइज किसने टॉप किया, तो बेंगलुरु में सबसे ज़्यादा देखा गया 17.1% पीपल ऑफ बेंगलुरु, ये अल्ट्रा हाई नेटवर्थ के इंडिविजुअल्स यहाँ पर ग्रो हुए। दूसरे नंबर पे रहा आपका दिल्ली विद 12.4% और मुंबई जो है ये कितना रहा, मुंबई रहा 9% इंक्रीज के साथ में। Next is here, which country has led the digital skill readiness and has the highest readiness index among the 19 countries in the 2022 Digi- Global Digital Skills Index? अब दो चीज़ें बता दो, एक तो ये जो ग्लोबल डिजिटल इंडेक्स आया ये किसने निकाला, डिजिटल स्किल्स का इंडेक्स कौन सी कंपनी कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने निकाला, उसके अंदर यहाँ पर किसने बोल रहा है कि टॉप किया है, तो आंसर इधर क्या होगा, इंडिया का क्या स्कोर इधर रहा, तो इंडिया का 100 में से इसके अंदर स्कोर क्या रहता है, 63 रहता है, ठीक है। इंडिया की क्या रैंक रही इधर, बिल्कुल सही, इंडिया की रैंक रही यहाँ पर फर्स्ट, ठीक है। क्या रहा सबसे टॉप पर, इंडिया रहा सबसे टॉप पर। किसने निकाला, सेल्स फोर्स ने निकाला। किसने निकाला इसको, सेल्स फोर्स जो है उसने निकाला। इंडिया की यहाँ पर 63 स्कोर रहता है आउट ऑफ 100। कितना स्कोर मिला, 63 आउट ऑफ 100। और इसके साथ में इंडिया जो था यहाँ पर सबसे आगे रहा, हाईएस्ट रेडीनेस इंडेक्स रहा इसका अमंग the 19 countries, sales force ने इसको निकाला था। नेक्स्ट इज here, जितने भी Oliveboard पर कोर्सेज हैं आपको उस पर MAXIMUM DISCOUNT मिल जाएगा अगर आप SHEETAL कोड का यूज़ करते हैं। एनी टाइम किसी भी वक्त किसी भी कोर्स के ऊपर MAXIMUM DISCOUNT देता है आपको SHEETAL कोड। तो अगर आपको कोई भी कोर्स परचेज करना है तो SHEETAL कोड का यूज़ कर सकते हैं। पीडीएफ में डायरेक्ट इस लिंक पर जाकर भी आप उस कोर्स को परचेज कर सकते हैं जो भी आपको परचेज करना है। अभी तीन नए कोर्सेज आए हैं, एक है IBPS PO के लिए प्रीलिम्स प्लस मेंस कोर्स, एक है Dhurandhar 2.0 for RRB PO clerk mains quant का बैच है बाय लोकेश सर, एंड एक आपका है personalise interview batch for Karnataka bank clerk. So all those who are preparing for Karnataka bank clerk interview, then you guys will be offered and you guys will be allowed to give the interview in, uh, any of these three language, Kannada, English and Hindi. Okay, so do use SHEETAL code to get maximum discount on all these courses. ठीक है, इसके अलावा कंप्यूटर सर्टिफिकेशन कोर्स भी SHEETAL कोड यूज़ करके कर सकते हैं, एंड सुपर एलीट भी आप SHEETAL कोड का यूज़ करके परचेज कर सकते हैं। Next is who is the author of the biography on Neeraj Chopra, golden boy Neeraj Chopra. क्या हो जाएगा आंसर यहाँ पर?
मनोरमा जाफा, बी एन गोस्वामी, जागृत कौर या फिर नवदीप सिंह गिल। क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? नवदीप सिंह गिल जो है उन्होंने बायोग्राफी लिखी है किसके ऊपर? नीरज चोपड़ा के ऊपर। Next is who is the author of the graphic novel called Atharva the origin in which cricketer Mahendra Singh Dhoni has portrayed the as the super hero Atharva. ये अथर्वा जो है एक ग्राफिक नोवेल है जिसमें अथर्वा का जो रोल है सुपर हीरो का एक रोल है, वो कौन निभा रहे हैं उसके अंदर? क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी का वो कैरेक्टर बनाया गया है। तो इसको, इसके ऑथर कौन है? तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? सारनाथ बनर्जी, रमेश तमिलमानी या फिर शामिक दास गुप्ता या फिर अशोक बनर्जी। बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर रमेश तमिलमानी जो है वो इसको निभा रहे हैं, वो इसके ऑथर हैं। Next is who is the author of the book of late Soli Sorabjee title Soli Sorabjee life and time. Soli Sorabjee जो हैं ये पहले अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया रह चुके हैं, ठीक है, एडवोकेट जनरल ऑफ इंडिया भी रह चुके हैं ये। और ये बुक जो है ये किसने लिखी है? दीपम चैटर्जी, अभिनव चंद्रचूड़, अमिताभ कुमार और विवेक कुम, विकास कुमार झा। विकास कुमार झा ने लिखी थी उल्लास की नाव। अमित कुमार, अमिताभ कुमार ने लिखी है the blue book writers journal. और अभिनव चंद्रचूड़ ने कौन सी लिखी है यहाँ पर? सॉली सरबजी लिखी है। वेरस दीपम चैटर्जी ने कौन सी लिखी है? मिलेनियल योगी लिखी है। Next is who has launched a book called title role of labour in India's development. इनमें से ये कौन सी बुक, ये जो बुक है role of labour in India's development, इसको V V Giri national institute of labour जो है उसने क्या किया है, इसको uh, बनाया है। लेबर मिनिस्ट्री ने इस बुक को uh, पूरा प्रिपेयर किया है और लॉन्च किसने किया है इसको? तो आंसर क्या हो जाएगा, जो कि आपके लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर है भूपेंद्र यादव। भूपेंद्र यादव क्या है? He is the union minister of labour and employment. ठीक है, तो अब सरकार को एम्प्लॉयमेंट के बारे में रोजगार देने का याद नहीं रहता तो याद दिलाने के लिए यादव जी को रखा हुआ है, ऐसे याद रख सकते हो। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका which of the following book deals with the untold story of how in the 1970s and 80s a band of dreamers joined hands to create NASSCOM and pave the way for the IT revolution in India. क्या हो जाएगा आंसर इधर? द मैवरिक इफेक्ट जो है ये किसने ऑथर, इसके ऑथर कौन है जो कि को फाउंडर रहे हैं नैसकॉम के, क्या नाम है उनका? हरीश मेहता। ठीक है, बिल्कुल सही है। Next is here who is the author of the book called Birsa Munda Janjatiya Nayak. किसके ऑथर कौन है? आंसर क्या होगा? करुणा शंकर मिश्रा, हिरेन जोशी, देविंदर बनवेट या फिर प्रोफेसर आलोक चक्रवाल। बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर प्रोफेसर आलोक चक्रवाल जो हैं बिरसा मुंडा जनजातीय नायक के क्या रहे हैं, ऑथर रहे हैं। अगर आपसे यहाँ पर पूछूँ, ये minority affairs tribal affair minister रहे थे, अगर आपसे पूछूँ अभी फिलहाल में माइनॉरिटी अफेयर्स एक न्यू बने हैं माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्टर, किनको दिया गया है additional charge of minority affairs का, तो आंसर क्या हो जाएगा? स्मृति जुबीन ईरानी। ठीक है, क्योंकि अब वो शादी करके जुबीन ईरानी से वो पारसी हो चुकी हैं तो माइनॉरिटी अफेयर्स वो अच्छे से हैंडल कर सकती है, इसलिए उनको दिया। इसके अलावा स्टील मिनिस्ट्री का स्टील मिनिस्टर का Additional चार्ज किसको मिला है, जो आपके ऑलरेडी सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं, क्या नाम है उनका? ज्योतिरादित्य सिंधिया, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आप book on Rani Lakshmibai title Queen of Fire has been written by which author. इनमें से किस लेखक द्वारा लिखी हुई ये बुक है जिसका नाम है क्वीन ऑफ फायर? ऑप्शन है आपके रुद्रांश दीप, देविका रंगचारी, नताशा शर्मा या फिर कुमारी गौरी राणा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इधर? देविका रंगचारी जो है इन्होंने ये बुक लिखी हुई है क्वीन ऑफ फायर नाम से, किसके ऊपर है? रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर है। Next is who has authored the new book title decoding Indian babudom, जहां पर इंडिया का जो ब्यूरोक्रेट सिस्टम है उसके ऊपर ये बुक इन्होंने लिखी है। वो कौन है? अमिताभ कुमार, मिथिलेश तिवारी, रत्नाकर शेट्टी या फिर अश्विनी श्रीवास्तव। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अश्विनी श्रीवास्तव ने ये लिखी है, because हमको पता है मिथिलेश तिवारी ने लिखी है उड़ान एक मजदूर बच्चे की, अमिताभ कुमार ने लिखी है ब्लू बुक राइटर्स जर्नल, तो ये हम क्लियर आइडिया लगा सकते हैं। Next is here world bee day is observed annually on which date? हर साल विश्व मधुमक्खी दिवस प्रतिवर्ष कौन सी तारीख को मनाया जाता है? तो आंसर क्या होगा इधर? 16 मई, 17 मई, 18 मई या फिर 20 मई। करेक्ट आंसर इधर क्या होगा? वर्ल्ड बी डे, मधुमक्खी दिवस कब मनाया जाता है और सबसे पहली बार ये कब शुरू किया गया? बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर क्या होगा? 20 मई को मनाया जाता है। कल हमने 20 मई को एक और डे पढ़ा था, वो कौन सा डे था, कौन बताना चाहेगा मुझे? 21 मई को हमने इंटरनेशनल टी डे पढ़ा था और 20 मई को हमने कौन सा दिन पढ़ा था? फटाफट से बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर। इस दिन को कौन मनाता है? एफ ए ओ यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन मनाता है, जिसका हेडक्वार्टर किधर है ये बताइए फटाफट से। हेडक्वार्टर है इसका रोम इटली में। इटालियन फूड खा के मेरा रोम रोम खुश हो जाता है, इसलिए फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर रोम इटली में है। इस साल इसका थीम क्या रहा फॉर द ईयर 2022? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा? बी एंगेज्ड, काफ़ी बड़ा थीम है इसका, बी एंगेज्ड, आगे celebrating diversity of, celebrating the diversity of bees and bee keeping culture, ठीक है, diversity of bees and bee keeping systems, ठीक है, ये याद रखना है आपको। ये इसका क्या रहा थीम फॉर द ईयर 2022। अगर आपसे पूछेगा फर्स्ट टाइम कब मनाया गया था, so it was celebrated on twentieth of May 2018। सबसे पहली बार ये तब मनाया गया था, इसको रिकग्निशन तब मिला था। Next is here world day to combat desertification and drought is observed on which day every year?
मरुस्थलीकरण और सूखे का मुकाबला करने के लिए विश्व दिवस जो है प्रत्येक वर्ष कौन सी डेट को मनाया जाता है? तो आंसर क्या हो जाएगा इधर, सेवनटीन्थ ऑफ जून को हम मनाते हैं world day of combat desertification, कि सब पूरी ज़मीन मरुस्थल में ना बदल जाए, सूखा ना हो जाए सब जगह। और थीम क्या रहा फॉर द ईयर 2022 इसका, तो क्या हो जाएगा, rising up from the drought together, यानी कि हम उभरेंगे किससे, सारे साथ में मिलके, rising up from the drought, सूखे से उभरेंगे साथ में, ड्रॉट टुगेदर, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके अलावा इसको किसने मान्यता दी हुई है, तो वो क्या है आपका United Nation Convention to Combat Desertification. इन्होंने क्या दिया है इसको प्रॉपर एक अ, इसको अ, जो दर्जा है वो इन्होंने दिया है। ये सबसे पहली बार कब हुआ था, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली जो है उसने सबसे पहली बार इसके रिगार्डिंग दिसंबर 1994 में क्या किया था, रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया था, जिसके बाद में 1995 से इस डे को डेजिग्नेट किया गया। Next is year world population day कब मनाया जाता है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है। World population day is observed every year on which day to raise awareness about global population issues. देखो ज़्यादा जनसंख्या बढ़ने से भी बहुत सारी प्रॉब्लम होती हैं, एक इकोनॉमी के ऊपर बहुत बर्डन आता है, तो इसलिए हर साल कब मनाते हैं, 11 जुलाई को ये मनाया जाता है। ओके, सबसे पहली बार फर्स्ट टाइम इसको कब दर्जा मिला, सो इन द ईयर 1969 में इसको सबसे पहली बार दर्जा दिया गया। उसके बाद में यहाँ पर, अ, 1990 से इसको क्या किया गया, इसको मनाया गया। This was first observed in 1990, ठीक है। 1969 में इसके बारे में पहली बार बात हुई थी और 1989 में यहाँ पर एक इसके लिए यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है उसने पॉपुलेशन फंड एक बनाया था, ठीक है। कौन सा बनाया था, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड बनाया था। इलेवेंथ ऑफ जुलाई 1969 को इसका फॉर्मेशन हुआ था यहाँ पर, जिसके बाद में इलेवेंथ जुलाई को चूज़ किया गया एज वर्ल्ड पॉपुलेशन डे। अगर आपसे पूछेगा थीम फॉर द ईयर 2022 इसकी क्या रही, तो आंसर क्या होगा, काफ़ी बड़ी थीम है, आंसर करिए फटाफट से क्या होगा। A world of, a world of 8 billion, ठीक है, बी एन लिख रही हूँ, बिलियन समझ लेना, together towards, together towards for a resilient, resilient future for all, harnessing opportunities and ensuring, uh, choices for all. इस टाइप से पूरा एक ये थीम है इसका। आप बस इतना याद रख लेना, a world of 8 billion towards for a resilient future for all, और लास्ट में होगा rights and choices for all.
नेक्स्ट है यहाँ पर आपका Airtel payment bank has partnered with which of the following bank to digitize the cash collection system in tier 3 cities and semi urban regions. यहाँ पर एयरटेल पेमेंट बैंक ने कौन से बैंक के साथ में पार्टनर किया है जहाँ पर ये कैश कलेक्शन सिस्टम जो है टीयर 3 सिटीज़ वो होती हैं जो बिल्कुल कस्बे टाइप की सिटीज़ होती है ना, बिल्कुल एकदम छोटी सिटीज़ जो होती हैं, उसके साथ में किसने टाई अप किया है यहाँ पर? एयरटेल बैंक ने एक्सिस बैंक के साथ में टाई अप किया है। Next is according to RBI data, credit card spending has crossed how much lakh crore rupees in May compare to 1.05 lakh crore in April. तो आंसर क्या होगा? 1.0205, 1.10 या फिर 1.13 लाख करोड़। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 1.13 लाख करोड़ रुपीस यहाँ पर क्रेडिट कार्ड की स्पेंडिंग हुई। सबसे ज़्यादा कौन से क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके हुआ है? H D F C bank followed by S B I bank. सबसे ज़्यादा क्रेडिट कार्ड किसके? H D F C bank के, दूसरे नंबर पर S B I bank. Next is which bank has launch its K C C digital renewable scheme enabling eligible customers to renew their Kisan credit card accounts via digital modes. यानी कि डिजिटली क्या कर सकते हैं, अपने किसान क्रेडिट कार्ड जो है के सी सी जो है उसको रिन्यू करा सकते हैं। तो ये एक नई टाइप की इन्होंने क्या निकाली है, डिजिटल स्कीम निकाली है। क्या हो जाएगा answer? Thank you R M S, thank you so much. Okay, correct answer यहाँ पर होगा इंडियन बैंक। बहुत अच्छे, almost everybody is giving correct answer. No, not Karnataka bank, यहाँ पर इंडियन बैंक जो है उसने ये, अ, नए टाइप की केसीसी डिजिटल रिन्यूएबल स्कीम जो है ये, अ, नेशन वाइड ये शुरू की है। Next is which of the following public sector bank has introduce is digital broking solution e broking. इसका कहीं ना कहीं पिछले क्वेश्चन से कुछ ना कुछ तो नाता है, क्योंकि यहाँ पर आंसर करेक्ट क्या होगा, इंडियन बैंक जो है इसने ई ब्रोकिंग एक डिजिटल ब्रोकिंग सॉल्यूशन निकाला। और कब निकाला था? जब LIC का आईपीओ होने वाला था ना, उससे जस्ट कुछ दिन पहले इन्होंने निकाला था, जिसके थ्रू इन्होंने बोला था कि आप LIC के आईपीओ में भी हमारे ई ब्रोकिंग के थ्रू पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Next is यार who has announce that it became the first RBI licensed PPI to launch cash withdrawal using a RuPay powered card from any ATM across the country. यहाँ पर कौन सी ऐसे पहली फर्म बनी है जिनको आरबीआई की तरफ से लाइसेंस मिला है पीपीआई प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट का, कैश विड्रॉल कर सकते हैं कहीं से भी। तो आंसर क्या हो जाएगा? ओमनी कार्ड। जब हम कह रहे हैं ना कि किसी भी एटीएम से फ्रॉम एनी एटीएम एनीवेयर, तो ओमनी कार्ड हो जाएगा। Next is which payments bank has partnered with Go Digit General Insurance Limited to provide small and medium business owners to shop insurance coverage. Go Digit General Insurance company के साथ में इस बैंक ने टाई अप किया है ताकि जितने भी छोटे और मध्यम जितने भी बिजनेस ओनर्स हैं उनको अपनी इंश्योरेंस कवरेज यहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, क्या हो जाएगा आंसर? आंसर हो जाएगा Fino payments bank. Very nice everyone. Next is यार which country's former president Shahabuddin Ahmed passed away recently? तो आंसर क्या हो जाएगा? पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया, अफगानिस्तान या फिर बांग्लादेश। फटाफट से आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा। बिल्कुल सही, गो डिजिट ने पे एज यू ड्राइव भी ये लॉन्च किया है, ये भी एकदम सही है कि जितना डिपेंडिंग ऑन आप कार कितना चलाते हैं, ड्राइविंग कितना करते हैं। अब ये जो क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए ये हो गया है आपका होमवर्क, और ये आप मुझे कहाँ सबमिट करेंगे? कॉमेंट बॉक्स के अंदर आप लोग मुझे सबमिट करेंगे कि इसका आंसर क्या होगा। एंड एटलीस्ट यार कम से कम मेरे को दस बीस बच्चों का आंसर चाहिए। लीडर बोर्ड पे टेन, टॉप टेन स्टूडेंट्स का आंसर शो होगा। जो भी स्टूडेंट ऐसे हैं डेली लाइव क्लास नहीं अटेंड कर पाते हैं, रिकॉर्डेड क्लास अटेंड करते हो, तो प्लीज़ गाइज रोज़ रोज़ ना बताना पड़े, आप प्रेजेंट मार्क कर दीजिए खुद को, ताकि मुझे आइडिया रहे कि आप लोग डेली क्लास लाइव नहीं अटेंड कर रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट आप अटेंड कर रहे हैं आफ्टर द क्लास, मतलब क्लास होने के बाद में रिकॉर्डेड सेशन आप ले रहे हैं, तो प्रेजेंट या पी ज़रूर लिख दीजिए। और अगर आपको क्लास का पीडीएफ चाहिए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल Sheetal Sharma zero one. अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो यहाँ ज्वाइन कर लो, क्योंकि पीडीएफ के साथ साथ अगर कभी ऐसा होता है कि मैं क्लास कभी किसी दूसरे टाइम पर ले रही होती हूँ तो मैं इसमें बता देती हूँ। दूसरी एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि आज शाम को सात बजे हम लोग करने वाले हैं टॉप हंड्रेड जुलाई के सारे Current Affairs, तो सभी लोगों को आना है। एंड प्लीज़ गाइज इस सेशन के अंदर एटलीस्ट आपको हंड्रेड अबव लाइव काउंट रखना ही रखना है। प्लीज़ मेरे कहने पर इतना ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है, इतना हेल्प ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much everyone, I hope that you like the session. और अगर आपको सेशन पसंद आया please hit the like button, share it with your friends and subscribe to the channel. Channel को सब्सक्राइब करें। डेली बारह बजे मेरी current affairs, static awareness, banking awareness की क्लास होती है। And most probably next week मैं आपके लिए यहाँ पर लेके आऊँगी स्कीम से रिलेटेड एक पूरा सेशन, कॉम्प्रिहेंसिव सेशन। और ये पहली बार होगा यूट्यूब पे कि किसी ने स्कीम्स को लेके ऐसे पार्ट वन पार्ट टू करके स्कीम्स बहुत अच्छे से कराए होंगे, ठीक है। अभी के लिए बस इतना ही। Thank you so much everyone, bye bye and take care and wish you guys all the best for your upcoming exams.